तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फिर से रिलीज हुई इंडियन सिनेमा इतिहास की अब तक की सबसे यूनिक और सबसे बेहतरीन फिल्म तुम्बाड की 9 दिन की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में और कल रिलीज हुई योद्धा मूवी की दो दिन की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि फिर से रिलीज हुई शाहरुख खान सर की वीर ज़ारा फिल्म ने अभी तक टोटल कितने करोड़ रुपए कमा लिए हैं। और बात करेंगे शाहरुख खान सर की फिल्म Pathan 2 के लेटेस्ट अपडेट के बारे में। तो वीडियो पे शुरू से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे कल रिलीज हुई योद्धा मूवी की दो दिन की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म का बजट 40 करोड़ रुपया है और इस फिल्म ने कल अपने पहले दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से चार करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की। तो ये पूरे दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस से सात करोड़ रुपए की। और ये फिल्म आज अपने दूसरे दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से तीन करोड़ तीस लाख रुपए की कमाई की है। तो ही पूरे दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस से पाँच करोड़ दस लाख रुपए की। तो इस तरह से इस फिल्म का दो दिन का total net India box office collection सात करोड़ अस्सी लाख रुपया हो जाएगा। तो ही world wide box office collection ग्यारह करोड़ दस लाख रुपया हो जाएगा और इस फिल्म का बजट चालीस करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पे हिट होने के लिए अभी और भी बहुत ही ज़्यादा कमाई करनी पड़ेगी। वैसे दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म के Review मिक्स आ रहे हैं, पर इस फिल्म को देखने के लिए जितने भी दर्शक थिएटर्स में जा रहे हैं इनमें से सभी दर्शकों को ये फिल्म बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही है। तो ही दोस्तों बात करें फिर से रिलीज होने वाली इंडियन सिनेमा इतिहास की अब तक की सबसे यूनिक और सबसे बेहतरीन फिल्म तुम्बाड की नौ दिन की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो दोस्तों आपको बता दें कि ये फिल्म पहली बार 12 अक्टूबर 2018 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म का बजट पाँच करोड़ रुपया था और ये फिल्म उस समय अपने पहले दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से सिर्फ पैंसठ लाख रुपए की ही कमाई की थी और इस फिल्म का life time box office collection तेरह करोड़ संतावन लाख रुपया हुआ था और ये फिल्म उस समय बॉक्स ऑफिस पे फ्लॉप हो गई थी। पर दोस्तों जब ये फिल्म ओटीटी पे रिलीज हुई तो इस फिल्म को दर्शकों ने बहुत ही ज़्यादा पसंद किया और इसी के कारण इस फिल्म को अब फिर से दोबारा थिएटर्स में रिलीज किया गया है। और इस बार ये फिल्म अपने पहले दिन ही इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से एक करोड़ पैंसठ लाख रुपए की शानदार कमाई की। तो ही दूसरे दिन दो करोड़ पैंसठ लाख रुपए की, तो ही तीसरे दिन तीन करोड़ चार लाख रुपए की, तो ही चौथे दिन एक करोड़ उनहत्तर लाख रुपए की, तो ही पाँचवें दिन एक करोड़ छियासठ लाख रुपए की, तो ही छठे दिन एक करोड़ बयालीस लाख रुपए की, तो ही सातवें दिन एक करोड़ तैंतीस लाख रुपए की, तो ही कल आठवें दिन तीन करोड़ चार लाख रुपए की। और इस तरह से इस फिल्म ने आठ दिन में इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से सोलह करोड़ अड़तालीस लाख रुपए की शानदार कमाई की।
जिसके बारे में इस फिल्म के producer and actor Suman Shah sir ने अपने इंस्टाग्राम पे एक पोस्टर शेयर करके दर्शकों को बताए हैं, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। और ये फिल्म आज अपने नौवें दिन इंडिया भर के बॉक्स ऑफिस से दो करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई की। तो इस तरह से इस फिल्म का नौ दिन का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन अठारह करोड़ अंठानवे लाख रुपया हो चुका है। और पहले की बॉक्स ऑफिस कलेक्शन को मिला दिया जाए तो इस फिल्म का टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन बत्तीस करोड़ पचपन लाख रुपया हो जाएगा और इस फिल्म का बजट सिर्फ पाँच करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों ये फिल्म अब बॉक्स ऑफिस पे सुपरहिट हो चुका है। पर दोस्तों अगर अभी तक आप सभी लोगों ने इस फिल्म को नहीं देखे हैं तो जाकर देखिए, क्योंकि ये इंडियन सिनेमा इतिहास की अब तक की सबसे यूनिक और सबसे बेहतरीन फिल्म है जो आप सभी दर्शकों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। और अगर आप सभी लोगों ने इस फिल्म को पहले ही देख चुके हैं तो आपको ये फिल्म कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। तो ही दोस्तों बात करें शाहरुख खान सर की फिर से रिलीज होने वाली फिल्म वीर ज़ारा की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि ये फिल्म इस बार रिलीज से पहले दुनिया भर के बॉक्स ऑफिस से संतानवे करोड़ रुपए की कमाई कर चुकी थी। और जब ये फिल्म इसी तेरह सितंबर को फिर से दोबारा थिएटर्स में रिलीज हुई, तब से अभी तक इस फिल्म ने टोटल तीन करोड़ रुपए की कमाई की है। तो इस तरह से इस फिल्म का total life time box office collection 102 crore 60 lakh रुपया हो चुका है और इस फिल्म का बजट 26 करोड़ रुपया है। तो इसलिए दोस्तों ये फिल्म उस समय भी बॉक्स ऑफिस पे सुपरहिट हो गई थी और अभी भी ये सुपरहिट ही रहेगी। तो ही दोस्तों बात करें शाहरुख खान सर की ही आने वाली फिल्म Pathan 2 के लेटेस्ट अपडेट के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि Pathan 2 फिल्म का स्क्रिप्ट पूरा हो चुका है, जिसके बारे में पठान फिल्म के राइटर अब्बास टायरवाला सर ने हाल ही में दिए गए एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा कि Pathan 2 फिल्म की स्क्रिप्ट पूरी हो चुकी है और अब हमें उम्मीद है कि मेकर्स हमसे बहुत ही जल्द संपर्क करेंगे। तो दोस्तों शाहरुख खान सर की आने वाली फिल्म Pathan 2 की स्क्रिप्ट तो पूरी हो चुकी है, पर इस फिल्म की शूटिंग कब से शुरू होगी और कब रिलीज होगी ये तो आने वाला समय ही बताएगा। पर दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि Pathan 2 फिल्म जब भी आएगा तो बॉक्स ऑफिस पे पठान फिल्म की तरह बॉक्स ऑफिस पे ब्लॉकबस्टर होगा या नहीं, कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और ऐसा ही अपडेट पाने के लिए वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।